मधेपुरा के गमरिया वार्ड नंबर एक में पति और पत्नी की एक साथ हत्या से हड़कंप मच गया। पत्नी वंदना की हत्या तो उनके घर में ही कर दी गई थी, जबकि मृतका के पति विकास राय उर्फ बिक्कू की हत्या घर से दो किलोमीटर की दूरी पर की गई है। बिक्कू की डेड बॉडी गमरिया वार्ड के पूरब दिशा में बड़ी नहर के नीचे बरामद की गई है। पति पत्नी की निर्मम हत्या की जानकारी जंगल की आग की तरह पूरे इलाके में फैल गई और भारी संख्या में लोग मौकाए वारदात पर जमा हो गए। वहीं गमरिया पुलिस भी दलबल के साथ मौके पर जांच के लिए पहुंची। पुलिस को भी इस डबल मर्डर की मिस्ट्री समझ में नहीं आ रही है।
समझ में नहीं आ रहा है।
ये बात तो है घटना तो अजूबा
समझ सही बात है, समझ में वहाँ जो है से पत्नी का लाश है और यहाँ पति का है।
यहाँ पर घटना तो अजूबा है।
हैं?
आ, होगा ये पारिवारिक रिलेटिव बगल वाला घटना नहीं होगा। ये पति पत्नी सगा संबंधी यही बात होगा और कुछ नहीं है।
नोट कीजिए ना इसको जी, नोट कीजिए, गाड़ी मंगाओ जी एगो।
क्या असर वाला पत्नी का वहाँ लाश, पति का यहाँ लाश, अगर दोनों का एक ही साथ पत्नी के लगा था एक ही घर में लगा।
पुलिस को अभी तक पति पत्नी की हत्या की वजह का पता नहीं चल पाया है। बताया जा रहा है कि मृतका वंदना का मायका सुपौल जिला के महथवा गांव में है। उनके परिजनों को भी इस घटना की सूचना दी गई है। पुलिस का कहना है कि गांव के लोग भी इस कांड पर चुप्पी साधे हुए हैं। वहीं डबल मर्डर की मिस्ट्री को सुलझाने के लिए पुलिस अलग अलग बिंदुओं से जांच कर रही है। जांच के बाद ही इस दिल दहला देने वाली घटना के पीछे की वजह का खुलासा हो पाएगा। पंजाब केसरी टीवी के लिए मधेपुरा से राजीव रंजन की रिपोर्ट।